शाजापुर से इस वक्त की बड़ी खबर किराय के मकान में जहरीली कीट नाशक दवाई बनाने वाली तैक्टरी चल रही थी पोलिस और कृशी विभाग की टीम ने शापा मारा है एक करोड पचास लाग रुपे की कीट नाशक दवाई बरामत मौके से दो आरोपियों को भी किरफतार किया गया है फाक्टरी मालिक मौके से फरार बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं शाजापुर से शाजापुर जन्पत के थाना कोट वाली की गता किराय के गुदाम में चल रहा था वैद कारोबार जहरीली कीट नाशक दवाईं बनाने वाली फैक्टरी संचालित की जा रही थी तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि बड़ी खेब बड़ी खेब बरामत हुई है एक करोड पचास लाग रुपे की ये कीट नाशक दवाईं बरामत की गई है मौके से दो आरोपियों को गिरफ्तार भी कलिया गया है अला की जो फैक्टरी मालिक है वो मौके से फरार है वे शाजापुर में दो लोगों की हाईचेंशन लाइन की चपेट में आने से मौके बड़ी खबर ट्यूबेल की छट से निकले तारों से दर्दनाख हासा खाना अलाह गंज छेतर के रावत पुर गाउं का पूरा मामला है दो लोगों की हाईचेंशन लाइन की चपेट में आने से मौत हो गई ट्यूबेल पे काम करते वक्त यह हाथसा हुआ ट्यूबेल की छट से निकले तारों से दर्दनाख मौत बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं शाजांपुर की जहां ट्यूबेल पर काम करते समय तो लोगों की हाईचेंशन लाइन की चपेट में आने से दर्दनाख मौत हो गई खाना अलाहा गंच शेतर के रावत पुर गाओं का मामला तो दो लोगों की हाईचेंशन लाइन के चपेट में आने पर मौत हो गई है महीं वक्त हो चलेक छोटे से ब्रेक आपकाई मज आएगा जल्द हाजिर होंगे